Taxonomy and ecology of lady beetles. Lady beetles are also known as lady bugs. These are highly beneficial group of insects क्योंकि ये प्रीडेटरी ऑर्गेनिजम्स हैं। ये ऐसे इंसेक्ट्स के ऊपर फीड करते हैं जो हमारी फसलों को नुकसान पहुंचाते हैं। अगर हम इनकी Taxonomy की बात करें तो जो बीटल्स हैं they also belong to phylum Arthropoda of invertebrate. इनकी क्लास इंसेक्टा है, इनका जो ऑर्डर है वो कोलियोप्टेरा है और इनकी फैमिली की बात करें तो कॉक्सिनेलिडी इनकी फैमिली है। उसके अलावा बीटल्स की बहुत सारी टाइप्स हैं। जो लेडी बीटल्स हैं they are natural enemies of insects, specially aphids and other sap feeders. Aphids जिनको हम तेला या सब्ज तेला भी कहते हैं, उनके ऊपर ये फीड करते हैं। और दूसरे जो सैप सकर्स हैं, यानी ऐसे इंसेक्ट्स जो पौधों का जूस या उनका जो सैप है उसको सक करते हैं, ये उनके ऊपर फीड करते हैं। यानी ये प्रेफर करते हैं सॉफ्ट बॉडीड इंसेक्ट्स के ऊपर फीड करना। उसके अलावा ये देखा गया है कि एक जो सिंगल लेडी बीटल है ये अपने लाइफ टाइम के दौरान तकरीबन 5000 एफिड्स को खा सकता है। तो ये जो बात है ये फार्मर्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये उन इंसेक्ट्स के ऊपर फीड कर रहे हैं जो उनकी फसलों को तबाह करते हैं, जो उनकी फसलों को नुकसान पहुंचाते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट बायो कंट्रोल एजेंट या नेचुरल एनिमीज हैं। लेडी बीटल्स को हम फार्मर फ्रेंड्स भी कह सकते हैं क्योंकि ये फार्मर्स की हेल्प कर रहे हैं। उसके अलावा अगर हम लेडी बर्ड बीटल्स की बॉडी की बात करें, इसकी मॉर्फोलॉजिकल स्ट्रक्चर्स की बात करें, तो जैसा कि इस स्लाइड के अंदर दिखाया गया है कि जो लेडी बीटल है इसकी जो बॉडी है इसके ऊपर डिस्टिंक्ट किस्म के स्पॉट्स मौजूद होते हैं और ये जो स्पॉट्स हैं इनकी जो तादाद है वो वेरी कर रही होती है डिफरेंट स्पीशीज के अंदर। इन स्पॉट्स की बेस के ऊपर इनकी आइडेंटिफिकेशन भी की जा सकती है। इसका मतलब ये है कि ये एक इंपॉर्टेंट टैक्सोनॉमिक कैरेक्टर है जो कि स्पीशीज को आइडेंटिफाई करने में मददगार साबित होता है। और ये कलर पैटर्न इनको इस वजह से मुमताज बनाता है कि ये एक वार्निंग कलरेशन है क्योंकि बहुत सारे प्रेडेटर्स इनके ऊपर अटैक करते हैं। तो ये जो स्पॉट्स हैं ये इनके प्रीडेटर्स को वार्न करते हैं और इस पैटर्न की वजह से ये अपने प्रीडेटर से महफूज रहते हैं। उसके अलावा जो बीटल्स हैं इनकी बहुत सारी स्पीशीज हैं और इनका जो कलर पैटर्न है वो वेरी करता है। इसके अंदर जो स्पॉट्स की तादाद है वो वेरी करती है। उसके अलावा इनके अंदर एक ख़ास बात यह है कि they are protected by an odorous noxious fluid that seep out of their joints. जब इनको डिस्टर्ब किया जाता है तो उस वक़्त इनके जो जॉइंट्स हैं वहां से एक फ्लूइड पैदा होता है, वो एक्सक्रीट होना शुरू होता है जो कि ऑडरस है और नॉक्सियस है। ये जो फ्लूइड है ये इनको प्रोटेक्ट करता है इनके प्रीडेटर से। उसके अलावा अगर हम फीमेल Lady beetles की बात करें तो जो फीमेल Lady beetles हैं दे ले एग्स इन क्लस्टर्स, और आमतौर पर क्योंकि ये सॉफ्ट बॉडीड इंसेक्ट्स के ऊपर फीड करते हैं जैसे कि एफिड्स, तो जो फीमेल हैं ये अपने एग्स क्लस्टर्स के अंदर ले करते हैं और आमतौर पर ऐसी प्लेसेस के ऊपर अपने एग ले करते हैं जहां पे एफिड्स मौजूद होते हैं। उसके अलावा इनका जो एलिगेटर लाइक लार्वी है ये भी प्रीडेटर्स है, यानी ये भी एग्स के ऊपर फीड करता है और सॉफ्ट बॉडीड इंसेक्ट्स के ऊपर फीड करता है। उसके अलावा जैसा कि इस स्लाइड के अंदर दिखाया गया है कि जो लेडी बर्ड बीटल के जो लार्वी हैं ये ब्लैक होते हैं विद ब्राइट स्पॉट्स। उसके अलावा इनकी बॉडी के ऊपर स्पाइंस मौजूद होते हैं। देखने में ये काफी डेंजरस महसूस होते हैं, ऐसा महसूस होता है कि ये शायद ह्यूमंस को नुकसान पहुंचा सकते हैं, लेकिन असल में ऐसा नहीं है। ये देखने में डेंजरस लगते हैं लेकिन एक्चुअली ह्यूमन बींग्स के लिए ये हार्मलेस हैं, ये सेफ हैं। उसके अलावा after feeding on insects prey for several week जो इनके लार्वी हैं वो प्यूपेट करते हैं और ये लीफ के ऊपर प्यूपेट करते हैं। उसके अलावा जो Lady beetles हैं बहुत सारी इसकी स्पीशीज ऐसी हैं which have several generations in a single year, लेकिन कुछ स्पीशीज ऐसे भी हैं जिसकी साल के अंदर एक ही जनरेशन होती है। उसके अलावा जो अडल्ट्स हैं, adults of some species spend winter in clusters, आमतौर पर ये क्लस्टर्स बना के इकट्ठे रहते हैं in large group under leaf litter या रॉक्स या फिर डेब्रस, जहां पे गला सड़ा मटेरियल पड़ा हो वहां पे ये एग्रीगेशन की फॉर्म के अंदर इकट्ठे देखे गए हैं। उसके अलावा ये इंपॉर्टेंट बायो कंट्रोल एजेंट्स हैं, ये फार्मर्स फ्रेंड है, इस वजह से they should be conserve.
हमें कोशिश करनी चाहिए कि एग्रीकल्चर फील्ड के अंदर इनकी पॉपुलेशन को बढ़ाने के लिए इकदामात करने चाहिए, क्योंकि ये हाईली ससेप्टेबल हैं against various type of insecticides. तो हमें ऐसे इंसेक्टिसाइड्स की सिलेक्शन करनी चाहिए जो कि लेडी बर्ड्स के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल ना हो। उसके अलावा स्प्रे करते वक्त ये ध्यान रखना चाहिए कि उस स्टेज के ऊपर हम स्प्रे ना करें जब इनकी तादाद फील्ड के अंदर काफ़ी हो। उसके अलावा सिर्फ जब ज़रूरी हो उसी वक्त स्प्रे करें, अननेसेसरी स्प्रे से अवॉइड करें। और उसके अलावा जो एग्रीकल्चर फील्ड है उनके अंदर ऐसी कंडीशंस पैदा की जाएं जिसकी वजह से लेडी बीटल्स को अट्रैक्ट किया जाए, ताकि अगर फील्ड के अंदर कोई आउटब्रेक है, वहां पे एफिड का अटैक बढ़ गया है, तो इन प्रीडेटरी इंसेक्ट्स को उस फील्ड के अंदर लाया जा सके और इनकी पॉपुलेशन को बढ़ाया जा सके, ताकि ये नेचुरल तरीके से पेस्ट की पॉपुलेशन को कंट्रोल कर सकें।